सुनिये, त्रेता युक की बात है, ब्रह्मा जी, देवराज इंद्र, अगनी, वायू, आधि सारे देवता, सब्त रिशिगन और पित्वी देवी, सब मिलकर वैकुंठ लोग जा पहुंचे कगन सत्रिशं, मेगवर्ण शुहांगं, लक्ष्मी कांतं, कमलनयनं, योगि भिर्णार कम्यं, वन्दे शुनुम् भभभय हरं, सर्व लोग एगनाथं, हे देवताओं के स्वावे, शर्णागतों के रक्षक, आपकी जय हो, हे क्रपालू, आपकी लिला अधुद है, उसका भेत कोई नहीं जानता है, कोई भी उसको जानने का अभिमान नहीं कर सकता है, और उसे वही जान सकता है, जिस पर आपकी क्रपा, हम पर क्रपा करने प्रभू, पापों का नाश करने वाले नारायन, हमारी सोदिलें प्रभू, देवी पित्वी, एवं समस्त देवता, अपने मन, वचन और कर्म से, चतुराई छोड़कर आपकी शरण में आये हैं, ए अविनाशी, हमें दर्शन देकर, हमारा उपकार करें प्रभू, हे भक्त वस्तल भगवान, हे आशरणों के शरण, हमारी रक्षा कीजिए प्रभू, हे श्रीपति, आप ही मेरे पालक है, आप ही मेरे रक्षक है नाथ, आप ही के आदेश पर, मैं इस मृत्यों लोग के समस्त जीवों को आश्रे देती हूं, उनका भार उठाती हूं, सब कुछ सहन करते हुए, मैं उनका लालन पालन करती हूं, किन्तु ये राक्षस राज रावन मुझे ऐसी पीड़ा दे रहा है, जो मेरे लिए असहनिये हो गई है, अपने बल के मद में चूर होकर, रावन चारों और आतंग फैला रहा है, जिसे भी वो थोड़ा बलवान समझता है, उसे ये उनमादी रावन युद्धम देही, युद्धम देही कहकर, युद्ध के लिए ललकारता रहता है, और जो निर्बल और शान्ती प्रियजीव हैं, उसे भी बिना कारण सताता रहता है, रावन और उसके राक्षस रिशियों को यग्य नहीं करने देते, मुलियों को तपस्या नहीं करने देते, और अपने मनोरंजन के लिए निर्दोष जीवों की हत्याय करता है, पूरी पृत्वी पर रावण ने स्त्रीयों के अभारण और अत्याचार का अभियान चला रखा है कोई भी स्त्री कहीं भी सुरक्षित नहीं हे विशंबर उसका ये अत्याचार देख मुझे मा का रिद्य फटा जाता है मुझसे अब और सेहन नहीं होता प्रभू मुझे इस राक्ष से मुक्ति दिलाए हे विश्णु देव हम देवताओं को भी यह रावण निरंतर प्रताडित कर रहा है हम देवताओं प्रकृती के नियमों की रक्षा करते है हमारे कारण कोई भी तत्व अपनी मर्यादा भंग नहीं करता है किन्तु रावण हमें भी सनातर नियम तोड़ने के लिए विवश करता है और उसके भाय के आगे हम सब कुछ नहीं कर पाते है कर दोड़ने करते है प्रकृती करते है ए इंद्र तेरा ये तु साहस अपने मेगों के द्वारा तु मुझे रोकना चाहता है अपनी पराजे पूल गया क्या कहीं तु याद दिलाओं या एक बार फिर मुझे से टकराना चाहता है यदि यही इच्छा है तो आपने बादल नहीं तो मैं अभी ये सिक्षन तेरा उपचार करे देता हूँ कि मेरी मित्रता मही तेरा हित है सूर्यो देफता पर क्या कर रहे हैं आप अपने सम्राट से कुछ सीखिए और मेरा अनुकूल रहा कीजिए देखते नहीं आपकी किरणों के ताप से कैसे मेरा माथा जला जाता है और हाँ वो चंद्रदेव उस चंद्रदेव से कहो वाता वरण को थोड़ा शीतल कर देव जाओ कि अगे प्रभू नावन के अत्याचारों से हमारी रक्षा का सामर्थ्या के वल आप में हैं आप समस्त जीवों की अंतरात्मा हैं और हम सब में जो कुछ भी शक्ती है वो आप से ही है हम आपकी शरण में हैं हे अक्षर शिग रही हमारा उधार कीजिये श्रीपती नहीं तो यह सारी व्यवस्था नश्ट हो जाएगी जगत पिता ब्रह्मा का बर्तान पाकर यह रावन मनमाना हो गया है इस समय ब्रह्मान में उसे अनुशासित करने की शक्ती किसी के पास नहीं है हे प्रफू क्या उस आतिताई से हमें कभी मुक्ती नहीं मिल पाएगी आप निराशन हो ब्रह्मान मेरी प्रतिज्या है कि जब-जब गौमाता विप्रजन संत समुदाय और देवताओं पर विपत्ती आएगी जब-जब अविश्वास अनाचार और अधर्म की वृत्ती होगी और धर्म की हानी होगी जब-जब भक्त मेरा उपास करेंगे पेरी भक्ती को अंध विश्वास समझेंगे और तब मैं सज्जनों की रक्षा के लिए और दुर्जनों के विनाश के लिए यग्य की वैदिक मर्यादा और धर्म की स्थापना के लिए मैं अवतार लूगा मेरी ये प्रतिग्या अटल है भक्तों की रक्षा के लिए मैं अवश्य अवतार लूगा भागवान विस्थूगी! जैही . जैे भागवान विस्थूगी ! कि पूर्वकाल में रावण ने कठोर तपस्या की थी और प्रह्मा जी से परदान ले लिया था कि उसे देवता, दैत्य, गरुड, नाग, यक्ष आधी कोई भी ना मार सके किन्तु उस समय उसने मनिश्यों का नाम नहीं लिया और ये तिरसकार से कहा कि मनुश्य तो उसके लिए तिनके के बराबर है अहंकार सदैव पतन का कारण होता है रावण के भी विनाश का कारण उसका अहंकार बनेगा क्योंकि शीगरी मैं मनुष्य रूप में अफ़तार लेकर तुराचारी रावन का वद्ध कर दूँगा हुआ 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 है है पुष्युत्तम हमें क्या करना होगा आदेश दीजिये प्रभू आप सब भी प्रित्वी पर अपने अपने अंचों से बानर कुल और रिक्ष कुल में अफ़तार लीजिये समय आने पर रावन के विरुद्ध धर्म युद्ध में मैं आपकी सहायता लूगा आप समस्थ जगत के पालक हैं ये थड़नी धर आप से ही ब्रह्मान जन्म लेता है और आप ही प्रहलाइकाल में इसे अपने में लीन कर लेते हैं हे प्रभु रावन के विनाश के लिए आपका एक कटाक्ष ही परयामत है फिर भी आप हमारी सहायता चाते हैं हे प्रभु हमें आशीरवाद दीजिए कि हम आपकी लीला से मोहित होकर अंकारी न हो जाएं आपकी दिदी देवी रुक्मनी रेम में समर्पण तो करती हैं किन्तु प्रदर्शन नहीं फिर भी मेरे प्रती उनका गहन प्रेम वो कुछ अफसरों पर कुछ आगर हो ही जाता है कि या बात है प्रिये कुछ कहना चाहते हैं कुछ भी तो नहीं नात ये नरा अफदार मैं धर्म की स्थापना के लिए ले रहा हो प्रिये किन्तु कोई भी धर्म कारे धर्म पत्नी के बिना पूरा नहीं हो सकता आप मेरी सहचरी हैं आपको ही एदायत्व निभाना होगा इस अफदार में मैं अनाचारी राक्षसों का वद्त तो करूँगा ही किन्तु ये अफदार लेने का मेरा उद्देश्य अपने जीवन चरित्र के माध्यम से सदाचार का अधर्ष प्रस्तुत करना है मनुष्यों की शिक्षा और प्रेणना के लिए मैं सत्य और धर्म के दो पैरों पर चलूँगा और जीवन की मर्यादाओं पर अडिग रहूँगा मेरा ये अफदार मर्यादा पुरिशोत्तम के नाम से प्रसिद्ध होगा ओम नमा शिवाई लूँ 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 आप ये किसका जाप करें, महादेव? राम, मेरे राम राम, कैसी शीतलता है इस नाम में? अनादी काल से ही, यह नाम इस जगत का, सबसे सिद्ध और सरल मंत्र है वो कैसे महादेव? ओम नमो नरायन मंत्र से विजाकषर राव और ओम नमो शिवाए मंत्र से विजाकषर मां को मिला देने से इस राम मंत्र की रशना होती है इस अमूल ए मंत्र में भगवान विश्णू की कल्यान कारी शक्ति के साथ मेरी शक्ति का विवास है यह मंत्र सरमंगलकारी है मोक्षकारी है और सभी प्राणियों के हैं कल्यार की राम बान उश्दी है आपकी महिमा नेराली है पुलेलान आप जब उग्र रूप धारन करते हैं तो तीनों लोग कापने लगते हैं और जब प्रेमगन होते हैं तो ऐसे कि देखने वाला भी आनन्द में हो जाए जो आनन्द मेरे मन में जागा है शीग रही वे पूरे पृत्वी लोग पर छाजाएगा वो कैसे महादेव क्योंकि आपके जो परम रहस्य में महान भाई भगवान विश्नु है ना वे मनुष्य रूप में चन्द लेने वाले हैं और इस मनमोक अफ्तार में उनका नाम होगा श्री राव श्री राव पर मेरे भाई अवश्य हैं अन्दिश्यों पर तो आपके प्रेम और समर्पन के समस्द मेरा प्रेम तो कहीं ठहता ही नहीं रिष्यो ने भी सथ्य कहा है शिवाए विश्न रूपाई शिव रूपाई विश्ण वेश्त अर्थाल शिव का रूप है और विश्नु शिव का रूप है शिव विश्नु के हिर्दय में वास करते हैं और विश्नु शिव के हिर्दय में परन्तों महादेव, श्री नारायन को अवतार लेने की क्या अवर्शकता है पिस जब जाहें तब, अपने चक्र से रावन की दसों से काट सकते है निश्यत ही काट सकते हैं शैल पुत्री किन्तु श्री हरी ब्रह्मा जी के वर्दान की आवहिलना नहीं करेंगे किन्तु ब्रह्मा जी अगवान विश्नु और मैं तीन अलग अस्तित वावश्य है किन्तु मूल में हम तीनो एक ही है ब्रह्मा जी को बात दे होकर उसे मन चाह वर्दान देना ही पड़ा और तब से वह अजे होकर अत्याचारी होगी इसलिए जब तक उस पापी के पूर फुर्णियों का च्छे नहीं हो जाता उसका बद नहीं किया जा सकता अब उसका काल निकट आता जा रहा है और शीग रही भगवान विश्नु श्री राम का अफ़तार लेके उसका अंधकर डालेंगे और उनके इस कार्रे में मैं उनकी सायता करूँगा आप महेश्वार? हाँ भवानी भगवान विश्नु के इस राम अफ़तार के साथ साथ मेरा आँशिस वानर कूल में उत्तम वानर हनुमान बनकर जनम लेगा और अपनी भक्ती और समर्पन से प्रभू को प्रसंद करेगा और राम नाम की सिध्थी को प्रसिध करेगा प्ष्र और थजा विराजे गाने मुझ जने उसाजे